Hello students, welcome to upciss. Tally series का लेक्चर नंबर 45 है और आज हम इस वीडियो में जनवरी से कंटिन्यू करेंगे। पिछले वीडियो में हमने दिसंबर तक की एंट्री जो थी वो कंप्लीट कर ली थी, ठीक है। तो चलिए जनवरी से स्टार्ट करते हैं और यहाँ पर आपको हम Tally में दिखा दें तो कैश स्टडी 3 जो है ये आपकी ओपन है और यहाँ पर हम चलते हैं आपको डिस्प्ले में और डे बुक में यहाँ पर आप देख सकते हैं ये आपकी दिसंबर तक की जो एंट्री है वो कंप्लीट हो चुकी है, ठीक है। अब हमें जनवरी से कंटिन्यू करना है तो वापस आते हैं और देखते हैं क्वेश्चन क्या कह रहा है। पहला क्वेश्चन, तो यहाँ पर पहले क्वेश्चन में क्या किया गया, देखिए mister Joshi paid tax. Mister Joshi ने क्या किया, टैक्स पे किया है और कौन सा टैक्स तो पता ही है आपको, GST पे किया है। GST तीन प्रकार की होती है, cgst, sgst और igst, ठीक है। तो अब यहाँ पर देखना पड़ेगा कि कौन कौन सी इन्होंने GST पे की है, ठीक है। तो यहाँ पर बताया नहीं गया है कि कौन सी पे की है, आप क्वेश्चन पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं। यहाँ पर इन्होंने जो GST पे किया है वो टोटल इकतीस हज़ार रुपये पे किया है और ये कहाँ से कहाँ तक, तो इकतीस दिसंबर तक की पे की है, ठीक है। इकतीस दिसंबर तक की मतलब स्टार्ट कहाँ से हुआ था आपको पता है, एक जुलाई से नहीं एक सात से स्टार्ट हुआ था और इकतीस दिसंबर तक की इन्होंने मतलब छः महीने की लगभग बीच में पूरी छः महीने की जितनी भी GST थी वो एडजस्ट करके फाइनली पे कर रहे हैं। लेकिन ये लेट पे कर रहे हैं, आपको पता है जो टैक्स है वो हर महीने जमा किया जाता है, लेकिन उन्होंने हर महीने नहीं जमा किया है, ये छः महीने बाद सीधे सीधे जमा कर रहे हैं। इसलिए जो टैक्स है उसके ऊपर इनका इंटरेस्ट भी लगेगा, पेनल्टी भी लगेगी और लेट फीस भी लगेगी, ठीक है। तो यहाँ पर तीन चीज़ें लगेंगी और ये तीनों आपकी एक्सपेंसेज होंगी। क्या होंगी? एक्सपेंसेज, यानी खर्चा हो जाएगा, टाइम पे नहीं जमा किया तो वो क्या हो जाएगा, एक्सपेंसेज होगा, ठीक है, इंटरेस्ट वगैरह जो भी लगेगा। तो यहाँ पर इंटरेस्ट का, पेनल्टी का और लेट फीस का तीन लेजर बनेंगे और तीनों ये अंडर जाएंगे इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के। सिंपल है, जैसे कि हम अभी तक इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के अंतर्गत लेजर बनाते आ रहे थे वैसे ही नॉर्मली लेजर बनेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हम GST भी पे कर रहे हैं और साथ में ये तीन खर्चे भी हो रहे हैं, मतलब GST से रिलेटेड। अब ये पे कैसे कर रहे हैं, यहाँ पर बताया तो है नहीं इन्होंने कि कैश में पे कर रहे हैं या चेक से पे कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इन्होंने बताया नहीं है, इसलिए यहाँ पर क्या होगा आपका HDFC bank, मतलब जब एंट्री में कुछ बताया नहीं जाता है या फिर हम ऐसा कर सकते हैं ज़्यादातर केसेस में क्या होता है कि GST जो होती है वो मतलब अकाउंट से कटवा दी जाती है, मतलब बैंक से हमारे खाते से पैसा वो GST का जो होता है वो कट जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर कुल मिला के चेक से पे किया गया है तो यहाँ पर हम चेक मानते हैं, ठीक है। और रियलिटी में तो आपको पता ही रहेगा कि आप जो है कैश या चेक कैसा पे कर रहे हैं, वो तो आपको पता रहेगा, ठीक है। अब यहाँ पर एक चीज़ और हमें पता करनी कि ये cgst पे कर रहे हैं या फिर sgst पे कर रहे हैं, तो उसके लिए यहाँ पर हम चलते हैं। अब यहाँ पर GST यानी टैक्स पे कर रहे हैं तो हम चलते हैं, देखते हैं अपना टैक्स अभी तक का कितना बकाया है। उसको देखने के लिए यहाँ पर हम चलेंगे डिस्प्ले में और ट्रायल बैलेंस में, और यहाँ पर हम डिटेल में इसको करते हैं। तो ट्रायल बैलेंस में यहाँ पर आप देखेंगे अभी तक का जो टोटल टैक्स हमारा बकाया है वो उनसठ हज़ार चार सौ पैंसठ रुपये है, ठीक है। ध्यान रखना, अगर आपका अमाउंट डेबिट साइड में दिखा रहा है, इसका मतलब जो डेबिट में देखिए होता है वो आपको पे नहीं करना होता। डेबिट में तो हमारा जो होता है वो पे नहीं करना होता है, ठीक है। और जो क्रेडिट में होता है वो हमारी लाइबिलिटी होती है, वो टैक्स हमें गवर्नमेंट को पे करना होता है, ठीक है। तो छः महीने में हमारा फाइनली उनसठ हज़ार चार सौ पैंसठ रुपये टैक्स हुआ है जो हमें पे करना है, ठीक है।
तो यहाँ पर ये तो हो गया मतलब total tax duty and tax दिखा रहा है। अब हम इस पर एंटर करते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं अलग अलग कि cgst कितना पे करना है, igst और sgst कितना पे करना है, ठीक है। तो cgst पे करना है बारह हज़ार पचपन और sgst भी बारह हज़ार पचपन ही है और igst कितना है पैंतीस हज़ार तीन सौ पचपन रुपये। तो देखते हैं यहाँ पर ये पे कितना कर रहे हैं। तो ये पे कर रहे हैं, देखिए टोटल इकतीस हज़ार रुपये पे कर रहे हैं। टोटल इकतीस हज़ार मीन्स कि यहाँ पर इंटरेस्ट, पेनल्टी और लेट फीस भी इसमें जुड़ा हुआ है। तो ये तब जाके टोटल इकतीस हज़ार पे कर रहे हैं, यानी कि ये igst पे नहीं कर रहे हैं, ये igst पे नहीं कर रहे क्योंकि igst तो पैंतीस हज़ार वैसे ही डायरेक्टली है, ठीक है। तो ये क्या पे कर रहे हैं, cgst और sgst पे कर रहे हैं। तो दोनों मिला के कितना हो जाएगा, बारह हज़ार ये बारह हज़ार ये, तो टोटल कितना हो गया, तो ये पे कर रहे हैं चौबीस हज़ार एक सौ दस रुपये, ठीक है। और बाकी यहाँ पर जो मतलब पे तो इकतीस हज़ार कर रहे हैं, तो बाकी यहाँ पर आपका जो है इसमें आठ सौ नब्बे, पैंतालीस सौ और पंद्रह सौ ये तीनों अमाउंट मिला देंगे, मतलब इंटरेस्ट भी तो पे कर रहे हैं, पेनल्टी वगैरह, तो ये टोटल इकतीस सौ रुपये पे कर रहे हैं, सॉरी इकतीस हज़ार रुपये पे कर रहे हैं। तो आई थिंक समझ गए होंगे कि यहाँ पर क्या हो रहा है, चेक द्वारा पे कर रहे हैं और कैसे पे कर रहे हैं, cgst, ठीक है, और sgst पे कर रहे हैं, ठीक है। चलिए इस एंट्री को हम फटाफट कर लेते हैं, सिंपल एंट्री है, ज़्यादा टफ नहीं है, ठीक है। हम चलते हैं यहाँ पर tally में और एक चीज़ बताते हैं कि ये जो पेमेंट हम कर रहे हैं, टैक्स का जब पेमेंट करते हैं तो थोड़ा सा अलग टाइप से पे करते हैं, मतलब बिल्कुल नॉर्मली जैसे अभी तक हम करते आ रहे थे उस तरह से एंट्री ये नहीं होगी, ठीक है। ये एंट्री जो है वो दूसरे तरीके से होगी। कैसे करेंगे चलिए देखते हैं। तो यहाँ पर accounting वाउचर में चलते हैं। सबसे पहले तो यहाँ पर हम डेट चेंज करेंगे, ठीक है। डेट यहाँ पर लगाएंगे एक माइनस एक यानी कि एक जनवरी, ठीक है। डेट लग चुकी है तो यहाँ पर डेट चेंज हो गई है और यहाँ पर हम वाउचर चेंज करेंगे। वाउचर होगा आपका यहाँ पर पेमेंट, क्योंकि हम भुगतान कर रहे हैं। लेकिन जब हम टैक्स का पेमेंट करते हैं, यानी टैक्स भुगतान करते हैं, तो थोड़ा दूसरे तरीके से एंट्री होती है। कैसे होती है देखिए, यहाँ पर हम पहले तो वाउचर पेमेंट लगा लेंगे, फिर यहाँ पर हम साइड में क्लिक करेंगे स्टेट पेमेंट पर, ठीक है। स्टेट पेमेंट पर यहाँ पर हम क्लिक करेंगे। स्टेट पेमेंट पर जब क्लिक करेंगे तो इस तरह से ऑप्शन आएगा। यहाँ पर हम सेलेक्ट करेंगे GST और यहाँ पर ये पूछ रहा है कि जो है मतलब पीरियड क्या है, कहाँ से कहाँ तक पे कर रहे हैं। तो हम यहाँ पर पे कर रहे हैं एक सात से यानी एक जुलाई से और इकतीस दिसंबर तक की, समझ गए ना। ये पूरा पे कर रहे हैं तो यहाँ पर हम सेट कर देंगे, यहाँ पर रेगुलर सेट कर देंगे और ये पूरा इतना कंप्लीट करने के बाद में यहाँ पर हमें एक चीज़ और करनी है, ठीक है। हमने अभी क्या किया है, कुछ नहीं किया, सिंपली यहाँ पर हमने डेट चेंज की। पहले क्या किया, डेट चेंज की यानी जनवरी लगाई, जो जो कि हर महीने करते हैं। फिर हमने पेमेंट वाउचर लगाया दूसरे नंबर पर और तीसरे नंबर पर यहाँ पर हमने एक स्टेट पेमेंट वाला ऑप्शन आ रहा था, ये वाला देखिए अभी नहीं आ रहा है, पहले आ रहा था क्योंकि अभी तो आपने आपके सामने वो खुला ही है। तो ये भी हमने तीसरे नंबर पर इस ऑप्शन पर क्लिक किया था। बस तीन चीज़ें की हैं। और चौथे नंबर पर यहाँ पर हम करेंगे एक ऑप्शन और ऑन करेंगे, उसके लिए यहाँ पर हम F12 की प्रेस करेंगे, F12 कॉन्फ़िगर कॉन्फ़िगरेशन में जाएंगे और यहाँ पर सेकंड नंबर का जो ऑप्शन है यूज सिंगल एंट्री मोड, इस वाले ऑप्शन को यहाँ पर हम यस करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हम इसे यस करते हैं क्योंकि ये सिंगल एंट्री मोड पर एंट्री जाएगी, यस करेंगे और इसे हम कंट्रोल ए से एक्सेप्ट कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखेंगे इसमें डेबिट और क्रेडिट इस तरह से जा चुका है, ये सिंगल एंट्री मोड है, यहाँ पर हम इसकी एंट्री करते हैं, ठीक है। तो जब भी हम टैक्स पे करते हैं इसी तरह से करते हैं, ध्यान रखना।
तो यहाँ पर अकाउंट में आपका हो जाएगा HDFC बैंक जिससे हम पे कर रहे हैं, तो यहाँ पर हम HDFC बैंक यानी मतलब बैंक से पे कर रहे हैं। और पर्टिकुलर्स में यहाँ पर किसका पे कर रहे हैं, तो cgst का पे कर रहे हैं। cgst कितना पे कर रहे हैं, तो हमने आपको अभी दिखाया था ना ट्रायल बैलेंस में, तो बारह जीरो पचपन यहाँ पर भी दिखा रहा है, ठीक है, हम इतना ही पे कर रहे हैं, तो यहाँ पर हम डाल देंगे बारह जीरो पचपन। और sgst कितना है, तो sgst भी उतना ही होगा, तो यहाँ पर बारह हज़ार पचपन रुपये, ठीक है। और फिर यहाँ पर आपका वो पेनल्टी वगैरह भी लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखते हैं कितने लेज़र बनाने थे, तीन लेज़र बनाने, इंटरेस्ट, पेनल्टी और लेट फीस, ठीक है। तो यहाँ पर हम इन तीनों के लेज़र हमें बनाने होंगे, तो यहाँ पर हम लेज़र बनाते हैं, यहीं पर हम अल्ट के साथ सी बटन प्रेस करेंगे और लेज़र बनाएंगे इंटरेस्ट का, ठीक है, इंटरेस्ट। और ये अंडर किसके जाएगा, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के, आपको पता है इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस, ठीक है। और यहाँ पर ये GST वगैरह सब नॉट अप्लीकेबल रहेगा, यहाँ पर हम नॉट अप्लीकेबल करते हैं इसे, नॉट अप्लीकेबल, ठीक है। और ये भी नॉट अप्लीकेबल, और इसे हमने एक्सेप्ट कर लिया। अब यहाँ पर एक चीज़ और पूछता, देखिए टाइप ऑफ पेमेंट, पेमेंट का टाइप जो है वो कैसा है, तो यहाँ पर हम इंटरेस्ट का हमने लेजर बनाया था, तो यहाँ पर हम इंटरेस्ट सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। फिर यहाँ पर हम अमाउंट डालेंगे, तो इंटरेस्ट कितना दे रहे हैं, देखिए यहाँ पर इंटरेस्ट दे रहे हैं आठ सौ नब्बे रुपये, ठीक है, आठ सौ नब्बे रुपये ये हो गया। उसके बाद यहाँ पर अगला लेजर बनाएंगे पेनल्टी का, ठीक है, पेनल्टी, और ये भी अंडर इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के जाएगा, यहाँ पर नॉट अप्लीकेबल रहेगा, ये भी आपका जो है नॉट अप्लीकेबल रहेगा, बिल्कुल वैसा ही लेजर बनेगा जैसा अभी हमने बनाया था इंटरेस्ट का, ठीक है। एक्सेप्ट करेंगे तो यहाँ पर फिर से वही चीज़ पूछेगा, टाइप ऑफ पेमेंट ये कैसा है, तो यहाँ पर भी हम सेलेक्ट करेंगे पेनल्टी, क्योंकि पेनल्टी का लेजर बनाया था। पेनल्टी कितनी पड़ी है, पैंतालीस सौ रुपये, आप देख वहाँ पर चेक कर सकते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पर पेनल्टी के बाद तीसरा है आपका लेट फी, ठीक है। तो लेट फी के यहाँ पर लेजर बनाएंगे, लेट फी, और ये भी under indirect expenses not applicable, और यहाँ पर भी ये आपका नॉट अप्लीकेबल, नॉट अप्लीकेबल, और ये एक्सेप्ट हो गया। यहाँ पर ये पूछ रहा है तो यहाँ पर हमें सेलेक्ट करना है लेट फी, ठीक है, और कितना पंद्रह सौ रुपये। तो ये बस हमने सिर्फ इतना ही करना था। और फाइनली क्या करेंगे, इसे हम यस कर लेंगे, नीचे यहाँ पर प्रोवाइड GST डिटेल यस करेंगे, और यहाँ पर हम सेलेक्ट कर लेंगे चेक ओवर द काउंटर, ठीक है, मतलब चेक से पेमेंट किया गया है। बाकी यहाँ पर बैंक की डिटेल डाली जाती है, आप इसे स्किप कर सकते हैं, ओरिजिनल वर्क में यहाँ पर सारी चीज़ें हम भरते हैं, ठीक है। फिलहाल यहाँ पर इस एंट्री को हम एक्सेप्ट करते हैं, ये पेमेंट हमारा जो है वो कंप्लीट हो गया। यहाँ पर आप एक बार चेक कर सकते हैं, टोटल इकतीस हज़ार नीचे आपका दिखा रहा है, ठीक है, एक्सेप्ट कर लिया। और अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। अगला क्वेश्चन है मिस्टर जोशी पेड टैक्स। देखिए यहाँ पर फिर से टैक्स पे किया है इन्होंने, और अब की बार बयालीस हज़ार पाँच सौ रुपये पे, पे किया है अप टू थर्टी फर्स्ट दिसंबर, ठीक है, मतलब एक जुलाई से ही और दिसंबर तक का पे किया है। सिंपल सी बात है, यहाँ पर इन्होंने igst पे किया, यहाँ पर इन्होंने सी और एस पे किया था, यहाँ पर इन्होंने सी और sgst पे किया था, और यहाँ पर ये igst पे कर रहे हैं, ठीक है। तो इसकी एंट्री करते हैं। यहाँ पर भी देखिए इंटरेस्ट, पेनल्टी और लेट फी लगा है, लेकिन यहाँ पर हमें लेज़र इनकी बनाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि अभी अभी हम बना के आ चुके हैं, ठीक है। तो इसकी जो एंट्री होगी बिल्कुल सेम होगी जैसा कि अभी हमने जस्ट ऊपर किया था, ठीक है। इसमें हमने जितने भी ऑप्शन ऑन ऑफ किए थे वो सब यहाँ पर भी करने होंगे, लेकिन यहाँ पर हम ऑन ऑफ मतलब ऑन कर चुके हैं तो यहाँ पर हमें ऑन नहीं करना होगा, ठीक है। अभी वही मोड ओपन है, देखिए यहाँ पर ओपन है कि नहीं, बस हमें क्या करना होगा, यहाँ पर स्टेट पेमेंट पे क्लिक करना होगा, ठीक है। एफ ट्वेल्व बटन दबा के सिंगल एंट्री मोड तुमने पहले ही ऑन कर लिया था। अब यहाँ पर हम स्टेट पेमेंट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर हम फिर से सेलेक्ट करेंगे GST, और यहाँ पर एक सात, ठीक है, और इकतीस, और ये रेगुलर हो गया। और उसके बाद यहाँ पर अकाउंट, तो यहाँ पर H D F C bank ही होगा और यहाँ पर होगा आपका igst, ठीक है। igst कितना पे कर रहे हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पैंतीस तीन सौ पचपन, ये हमने आपको ट्रायल बैलेंस में भी दिखाया था, ठीक है। और फिर यहाँ पर आपका इंटरेस्ट लगेगा, ठीक है, इंटरेस्ट भी तो लगेगा, यहाँ पर भी इंटरेस्ट लगेगा। इंटरेस्ट यहाँ पर कितना लग रहा है, यहाँ पर पहले तो स्लाइड बताएंगे कि क्या है इंटरेस्ट है, और फिर देखते हैं यहाँ पर क्वेश्चन में कितना इंटरेस्ट है, ग्यारह पैंतालीस, ठीक है, एक मतलब ग्यारह सौ पैंतालीस रुपये है। और फिर यहाँ पर आपका लगेगा पेनल्टी, और जो पेनल्टी है वो भी इसमें भी पैंतालीस सौ रुपये। पहले तो यहाँ पर हम सेलेक्ट करेंगे पेनल्टी और फिर उसके बाद पैंतालीस सौ रुपये, फिर उसके बाद यहाँ पर आपका होगा लेट फ़ी, और यहाँ पर हमें बताना होगा कि ये लेट फ़ी है, और फिर उसके बाद ये आपका पंद्रह सौ रुपये, ठीक है। और ये आपका देखिए कंप्लीट हो गया। यहाँ पर भी हम इसे यस करेंगे और चेक, ठीक है, ये हो गया। और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका अमाउंट टोटल बयालीस हज़ार पाँच सौ रुपये आ रहा है, जो कि इन्होंने टोटल यहाँ पर फाइनल पे किया था बयालीस हज़ार पाँच सौ, ठीक है। तो ये एंट्री हो गई, इसे हम एक्सेप्ट कर लेते हैं। कोई कंफ्यूजन हो तो आप कमेंट करके बता सकते हैं, या फिर इस वीडियो को तुरंत रिपीट करके देखें, आपको समझ में आ जाएगा। ज़्यादा टफ नहीं है, बस कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है। फिर अगली एंट्री है पीटी कैशियर वाली, सिंपल सी एंट्री है जो हम हर बार करते आ रहे हैं, तो इस एंट्री को हम फटाफट कर लेते हैं। लेकिन उससे पहले यहाँ पर हमें F12 की प्रेस करके और यूज सिंगल एंट्री मोड वाला जो ऑप्शन ये वाला था ना, इसे हमें नो करना होगा वापस से, ठीक है। तो इसे हम वापस से नो करके और इसे कंट्रोल से एक्सेप्ट कर लेंगे, ठीक है। तो ये वापस से नॉर्मल आ जाएगा जैसा कि हम कर रहे थे। तो ये वाली जो एंट्री है इसमें भी आपका वाउचर कौन सा होगा, पेमेंट ही होगा। और डेबिट में क्या होगा, टेलीफोन एक्सपेंसेस। टेलीफोन एक्सपेंसेस आपका यहाँ पर कितना है आप देख लीजिए, टेलीफोन एक्सपेंसेस आपका है पाँच सौ रुपये, ठीक है। टेलीफोन कितना है, पाँच सौ रुपये। और अगली बार फिर से डेबिट होगा, और अगली बार जो फिर से डेबिट है वो आप यहाँ पर क्या है, इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसेस एक हज़ार रुपये, तो यहाँ पर ये इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसेस हो जाएगा, ठीक है। और क्रेडिट में आपका पेटी कैश हो जाएगा, और ये एंट्री हमने फाइनली एक्सेप्ट कर ली। चलिए अगली एंट्री देखते क्या है। अगली एंट्री है यहाँ पर रेंट दिया गया है, सिंपल सी एंट्री है, तो यहाँ पर हम रेंट दे देते हैं फटाफट। तो वाउचर पेमेंट होगा, डेबिट में आपका रेंट हो जाएगा, पाँच हज़ार रुपये दिया है, ठीक है। और यहाँ पर ऑफिस का दिया है इन्होंने तीन हज़ार रुपये, और यहाँ पर गोडाउन का दिया है इन्होंने दो हज़ार रुपये, ठीक है। और क्रेडिट HDFC bank क्योंकि इन्होंने चेक इशू किया था, ठीक है। आप क्वेश्चन देख सकते हैं यहाँ पर, ये देखिए मिस्टर इशू मतलब मिस्टर जोशी इशू चेक। अगला क्वेश्चन है mister Joshi sold the following item Sugam trading company. Sugam trading company को इन्होंने क्या किया है, निम्नलिखित आइटम बेच दिए हैं और इनको पाँच परसेंट का डिस्काउंट भी दिया है। तो इस टाइप की एंट्री भी आपने कई बार की है। गोडाउन यहाँ पर कौन सा होगा, जयपुर होगा। तो यहाँ पर ये सिंपल एंट्री, कुछ भी क्रिएट नहीं करना। चलिए इसकी एंट्री हम फटाफट करते हैं। वाउचर सेल्स हो जाएगा, पार्टी नेम में यहाँ पर सुगम होंगे, उनका लेजर बनेगा क्योंकि पहली बार आ रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर उनका लेजर हम बना लेते हैं, तो अल्ट सी और लेजर बनाते हैं। सुगम ट्रेडिंग कंपनी अंडर ये किसके जाएंगे, तो देखिए इनको हम बेच रहे हैं ना, मतलब सेल कर रहे हैं, तो सन्ड्री डेबिटर में जाएंगे। जब भी हम माल उधार बेचते हैं वो सन्ड्री डेबिटर होता है, ठीक है। और इसे हम क्या करेंगे, फाइनल एक्सेप्ट कर लेंगे। और यहाँ पर ये रजिस्ट्रेशन टाइप ये क्या होगा, रेगुलर होगा आपका, जैसे नॉर्मली अभी तक आ रहा था, रेगुलर कस्टमर है। और इसे हम यहाँ पर एक्सेप्ट कर लेंगे, ठीक है। तो ये आपका एक्सेप्ट हो गया और इसे कंट्रोल ए से एक्सेप्ट करते हैं। यहाँ पर सेल्स लेजर में आपका सेल्स हो जाएगा। ये पूछ रहा है यहाँ पर टैक्स क्लासिफिकेशन डिटेल, तो यहाँ पर आपका हो जाएगा सेल्स टैक्सेबल, ठीक है, यहाँ पर आपका होगा सेल्स टैक्सेबल। यहाँ पर देखिए तीन ऑप्शन है, यहाँ पर सेल्स एग्जाम्प्ट, सेल्स निल रेटेड और सेल्स टैक्सेबल। तो हमें सेलेक्ट करना है यहाँ पर सेल्स टैक्सेबल। और ये वाला अगर आप, आप में ये वाला ऑप्शन नहीं आ रहा है तो आपको कीबोर्ड से यहीं पर प्रेस करना है एफ ट्वेल्व। कौन सा ऑप्शन नहीं आ रहा है? जब यहाँ पर आप परचेज या सेल डाल करके एंटर करते हैं तो अगर ये टैक्स क्लासिफिकेशन डिटेल नहीं आ रही है तो यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर F12 की प्रेस करनी है और इसमें नीचे बढ़ना है। तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा allow modification of tax detail for GST, इसे आपको करना है यस, ठीक है। तो इसे जब आप यस कर देते हैं तो वो ऑप्शन आने लगता है। अगर इसे हम नो कर देते, देखिए हमने नो कर दिया, ठीक है। और अब देखिए यहाँ पर जैसे ही हम सेल्स डाल के एंटर करेंगे तो ये नीचे आ जाएगा डायरेक्ट, वो ऑप्शन नहीं आएगा। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, उस ऑप्शन को यस कर लेना है, ठीक है। अभी तक ये ऑप्शन यस नहीं था, ऐसे ही हम काम कर रहे थे, लेकिन अभी इसकी हमें ज़रूरत है अगली एंट्री में, तो यहाँ पर हमने इसे यस कर लिया है, ठीक है। Allow modification of tax detail GST, इसे हमने यस कर लिया। और फाइनली हमने यहाँ पर देखिए अब जब सेल्स डाल के एंटर करेंगे तो ये पूछेगा क्या है, तो यहाँ पर हम बता देंगे ये सेल्स टैक्सेबल है, ठीक है, सेल्स टैक्सेबल है। अब यहाँ पर हम नेम ऑफ आइटम सेलेक्ट करते हैं, ठीक है। तो नेम ऑफ आइटम में आपका कौन सा आइटम है, देखिए आटा चक्की, एलईडी लाइट्स, ये सारे आपके आइटम है, ठीक है। तो इसकी लिस्ट यहाँ पर हम डिस्काउंट के साथ में हमें बनानी है। तो यहाँ पर पहला आइटम है आपके पास आटा चक्की, ठीक है, आटा चक्की। और गोडाउन यहाँ पर आपका कौन सा होगा, तो गोडाउन यहाँ पर आपका हो जाएगा जयपुर, ठीक है। यहाँ पर आप नीचे देख सकते हैं जयपुर गोडाउन में मतलब प्लेस किया है, ठीक है। यहाँ पर देखिए प्लेस लिखा हुआ है तो गलती से मिस्टेक हो गई, यहाँ पर डिलीवर होना चाहिए था, ठीक है। Goods are delivered in Jaipur godown, क्योंकि यहाँ पर हम सेल कर रहे हैं, ठीक है। तो जब हम परचेज करते हैं तो वो प्लेस्ड होता है, लेकिन जब हम सोल्ड करते हैं तो वो डिलीवर्ड होता है, ठीक है। ये टाइपिंग की मिस्टेक है। चलिए तो फिलहाल यहाँ पर आपका गोडाउन होगा जयपुर, तो यहाँ पर हमने जयपुर सेलेक्ट किया। क्वांटिटी यहाँ पर कितनी है, टेन है। और रेट यहाँ पर कितना है, रेट है आपका सात हज़ार रुपये। डिस्काउंट कितना हो रहा है, हाँ डिस्काउंट हो रहा है आपका पाँच परसेंट का, ठीक है। और इसे हमने एक्सेप्ट कर लिया, ठीक है। और अगला आइटम इसी तरह से सेम सारे आइटम आपके इसी तरह से होंगे, यहाँ पर आप आ, कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो इसे हम वीडियो को यहाँ पर पॉज करते हैं। तो यहाँ पर हमने सारे आइटम जो हैं ये क्रिएट कर लिए हैं और एंटर करेंगे। यहाँ पर नीचे हम लगाएंगे सी जी एस टी, ठीक है, सी जी एस टी और अमाउंट ऑटोमेटिक आ जाएगा। फिर लगाएंगे यहाँ पर हम एस जी एस टी, ठीक है। तो ये एंट्री आपकी कंप्लीट हो गई। यहाँ पर GST भी लग चुका है और जो डिस्काउंट था वो डिस्काउंट भी यहाँ पर हो गया है, ठीक है। तो इसे यहाँ पर हम एक्सेप्ट कर लेते हैं, ठीक है, और ये आपका एक्सेप्ट हो गया। चलिए अगले अगली एंट्री की तरफ बढ़ते हैं। अगली entry mister Joshi paid cash. Mister Joshi ने क्या किया, कैश पे किया है, मतलब सैलरी दी है, सिंपल सी बात है। और यहाँ पर पाँच हज़ार आठ सौ दी है, मतलब सैलरी अब की बार सबको कम दी है, ठीक है, इसलिए यहाँ पर इन्होंने लिस्ट भी दे दी है। चलिए इसकी एंट्री हम कर लेते हैं, आपको करना आता है। वाउचर पेमेंट डेबिट में सैलरी हो जाएगा, ठीक है। सैलरी एक्सपेंसेस कितना दिया है, पाँच हज़ार आठ सौ रुपये दी है। और ममता शर्मा को यहाँ पर कितनी दी है, तो ममता शर्मा को दी है तेईस सौ रुपये। और राजेश, तो यहाँ पर राजेश को दी है इन्होंने बारह सौ रुपये, ठीक है। और मनोज, ठीक है, तो मनोज राठौर को यहाँ पर इन्होंने दी है तेरह सौ रुपये। और उसके बाद फाइनल लास्ट में महेंद्र सिंह, तो महेंद्र सिंह को इन्होंने दी है एक हज़ार रुपये और इसे हमने एक्सेप्ट कर लिया। क्रेडिट में आपका कैश होगा और ये एंट्री एक्सेप्ट हो गई, ठीक है।
चलिए अगली एंट्री देखते हैं। अगली एंट्री सिंपल है, मिस्टर जोशी सोल्ड, मिस्टर जोशी ने यहाँ पर फिर से सोल्ड किया है, किसको, साई डिजिटल वर्ल्ड को सोल्ड किया है और यहाँ पर जयपुर के हैं और इनका जो मतलब गुड्स हैं ये कहाँ से डिलीवर किए हैं, जोधपुर से, मतलब जोधपुर वाला जो गोडाउन था वहाँ से डिलीवर किया गया है माल को, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है। और चलिए इसकी एंट्री हम कर देते हैं, दो ही आइटम है तो यहाँ पर हम चलते हैं। वाउचर यहाँ पर आपका हो जाएगा सेल्स और यहाँ पर आपका होगा कौन, पार्टी नेम में कौन होगा, देखिए पार्टी नेम में देखिए यहाँ पर साइज डिजिटल वर्ड नहीं होंगे, क्यों, क्योंकि यहाँ पर ऑन कैश यानी कि ये नगद खरीद रहे हैं, समझ गए ना। यहाँ पर क्या है, ये नगद है, इसलिए यहाँ पर हमें क्या करना है, डेबिट में, डेबिट में यानी कि पार्टी नेम में यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, कैश हो जाएगा, समझ गए ना। पार्टी नेम में क्या होगा, कैश हो जाएगा और यहाँ पर आपका सेल्स होगा, सेल्स यहाँ पर टैक्सेबल होगा, ध्यान रखना, सेल्स क्या होगा, टैक्सेबल होगा, ठीक है। देखिए सेल्स टैक्सेबल हम तब लगाते हैं जब हम अपनी ही स्टेट में सेल्स कर सेल कर रहे होते हैं, यानी कि जब आपका cgst और sgst लगता है तब, ठीक है। और जब हमारा इस स्टेट के बाहर होता है तब हमारा लगता है इंटर स्टेट, ठीक है। इसको भी हम आगे देखेंगे, अभी आएगा इंटर स्टेट सेल्स टैक्सेबल, वो तब होता है, ठीक है। अभी तक ये ऑप्शन यूज़ में नहीं आ रहे थे, ये बाय डिफ़ॉल्ट आ रहा था, लेकिन अभी ये मतलब इनकी ज़रूरत है इसलिए यहाँ पर हम इन्हें यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर सेल्स टैक्सेबल लगा दिया था। नेम ऑफ आइटम, तो दो ही आइटम है यहाँ पर, कौन कौन से, इलेक्ट्रिक आयरन और रेफ्रिजरेटर, पाँच है क्वान्टिटी, तो इलेक्ट्रिक आयरन और ये कौन से गोडाउन से, जोधपुर गोडाउन से, ठीक है। और क्वांटिटी कितनी है, फाइव है, और रेट इन, इनका जो कितना है, रेट देखते हैं यहाँ पर कितना है, तो रेट है आठ सौ रुपये ही है और डिस्काउंट वगैरह यहाँ पर कुछ नहीं है। और ये हो गया। इसी तरह से दूसरा आइटम यहाँ पर होगा रेफ्रिजरेटर, ठीक है, रेफ्रिजरेटर, और यहाँ पर गोडाउन आपका जोधपुर ही होगा, ठीक है। और क्वांटिटी यहाँ पर आपकी फाइव होगी, रेट यहाँ पर आपका होगा सोलह हज़ार रुपये, ठीक है, सोलह हज़ार रुपये, ये हो गया, ठीक है। एंटर करेंगे, फिर से एंटर करेंगे और यहाँ पर हम लगाएंगे C G S T, C G S T amount आ गया, फिर लगाएंगे sgst और ये आपकी sgst, ये भी अमाउंट कंप्लीट हो गया और इसे हमने फाइनली एक्सेप्ट कर लिया, ठीक है। तो ये एंट्री भी हो गई। चलिए अगले अगली एंट्री की तरफ बढ़ते हैं। अगली एंट्री है mister Joshi purchase the following item from Pink City Electronic Jodhpur unregistered on credit. On credit यानी कि उधार इन्होंने खरीदा है। देखिए यहाँ पर परचेज कर रहे हैं, यानी उन्होंने क्या किया, पिंक सिटी इलेक्ट्रॉनिक से उधार माल खरीदा है और इन्होंने रखा कहाँ पर है माल को, जोधपुर गोडाउन में रखा है, ठीक है। और यहाँ पर एक चीज़ बताई गई है, देखिए यहाँ पर इन्होंने इनको बताया गया कि जो पिंक सिटी इलेक्ट्रॉनिक्स है ये क्या है, Unregistred Dealer हैं, ठीक है। Unregistred Dealer क्या होता है आपको बता देते हैं। देखिए हम Unregistred Dealer नहीं है, मिस्टर जोशी यानी कि हम अनरजिस्टर्ड नहीं हैं, लेकिन यहाँ पर जो पिंक सिटी इलेक्ट्रॉनिक है ये अनरजिस्टर्ड है। अनरजिस्टर्ड का मतलब ये होता है जिसका GST का रजिस्ट्रेशन नहीं होता, समझ गए ना, जिसका GST का रजिस्ट्रेशन नहीं होता वो Unregistred Dealer होता है, ठीक है। अब मतलब GST के अंतर्गत कौन नहीं आता है तो आपको पता होगा जिनका टर्नओवर बीस लाख रुपए से, ठीक है, मतलब बीस लाख रुपए से कम होता है वो जो होते हैं वो Unregistred Dealer होते हैं, मतलब उनको कोई जरूरी नहीं कि GST में वो रजिस्ट्रेशन अपना करवाएं, ठीक है। जिनका टर्नओवर 20 लाख से ज़्यादा होता है वो GST के दायरे में आते हैं, उनको GST रजिस्ट्रेशन भी करवाना है और GST गवर्नमेंट को पे भी करना होता है, समझ गए ना। तो यहाँ पर पिंक सिटी इलेक्ट्रॉनिक का जो टर्नओवर है ये 20 लाख से कम होगा, इसलिए ये Unregistred Dealer है। लेकिन हमने जो माल खरीदा है वो हमने इन्हीं से खरीदा है, इसलिए यहाँ पर एक चीज़ क्या होगी, देखिए यहाँ पर हम टैक्स इनको पे नहीं करेंगे, देख सकते हैं यहाँ पर आपका टैक्स नहीं लगा है। नीचे यहाँ पर बताया गया देखिए नोट में, if you are purchase goods from unregistered dealer of composite dealer, ठीक है, और then then reverse charge are applicable on the transaction, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा कि अगर आप Unregistred Dealer से जो गुड्स है वो खरीद रहे हैं तो वहाँ पर जो ट्रांजेक्शन होगा उस पर रिवर्स चार्ज जो है वो अप्लाई होगा। रिवर्स चार्ज क्या होता है तो देखिए इसको समझते हैं। तो देखिए टैक्स तो पे करना ही करना है। अब pink city electronic unregistered dealer है इसलिए वो गवर्नमेंट को टैक्स पे नहीं करेंगे, ठीक है। लेकिन जब हम माल खरीदेंगे तो हमें गवर्नमेंट को टैक्स पे करना होगा, समझ गए ना, हमें गवर्नमेंट को टैक्स पे करना होगा। तो इसलिए अभी तक आपने देखा होगा कि जब भी हम एंट्री करते थे तो हम क्या करते थे कि साथ में हम जो भी अमाउंट हमका हमारा होता था टोटलिंग वो भी पे करते थे, प्लस हम टैक्स भी पे करते थे, समझ गए ना। लेकिन यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर हम टैक्स पे नहीं करेंगे, सिर्फ हम इतना ही पे करेंगे जितना इसकी टोटलिंग आएगी, मतलब जो हमने आइटम खरीदे केवल इतना पे करेंगे। लेकिन इसका जो टैक्स होगा वो भी हम पे करेंगे, लेकिन पिंक सिटी को ना पे करके हम किसको पे करेंगे, डायरेक्टली गवर्नमेंट को पे करेंगे। ध्यान रखना जो Unregistred Dealer होते हैं वहां पर उन्हें हम पेमेंट नहीं करते, टैक्स पे नहीं करते उनको। हम क्या करते हैं, उसका जो टैक्स का पैसा होता है वो सीधे गवर्नमेंट को पे कर देते हैं, ठीक है। लेकिन जो सीधे गवर्नमेंट को हम पे करते हैं वो पे करने का तरीका थोड़ा सा अलग है, उसी को बोलते हैं रिवर्स चार्ज, ठीक है। तो इसके बारे में हम अभी आगे देखेंगे। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 83 में ये वाली जो एंट्री है ना, ये रिवर्स चार्ज वाली एंट्री है, मतलब इसी से रिलेटेड है। लेकिन हमें अभी यहाँ पर क्या करना, कुछ नहीं करना, बस हमें ये आइटम की लिस्ट फटाफट चढ़ा देनी है, इनका लेजर बनाना है और ये अंडर जाएंगे सन्ड्री क्रेडिटर में, क्योंकि इनसे हम उधार खरीद रहे हैं। तो सन्ड्री क्रेडिटर ना, क्योंकि उधार खरीद रहे हैं तो सिंपल एंट्री है, बस आपको यहाँ पर केवल टैक्स नहीं लगाना है। आई थिंक समझ गए होंगे। चलिए इसकी एंट्री हम यहाँ पर करते हैं। वाउचर यहाँ पर आपका परचेज हो जाएगा और यहाँ पर पार्टी नेम में होंगे आपके पिंक सिटी, ठीक है। तो यहाँ पर हम लेजर बनाते हैं पिंक सिटी का। पिंक सिटी इलेक्ट्रॉनिक्स अंडर जाएंगे ये सन्ड्री क्रेडिटर के, किसके अंडर जाएंगे, सन्ड्री क्रेडिटर के, ठीक है। और मेंटेनेंस बिल बाय डिटेल यहाँ पर हम इसे यस कर देंगे और बाकी यहाँ पर इसे हम नो रखेंगे। एंटर करेंगे, नीचे आएंगे तो ये राजस्थान से ही है, ठीक है। ये राजस्थान मतलब इनकी स्टेट जो है राजस्थान ही है, तो यहाँ पर हम राजस्थान रहने देंगे। लेकिन यहाँ पर हम नीचे आएंगे और अभी तक यहाँ पर हम सभी जो भी सन्ड्री क्रेडिटर और डेबिटर के लेजर बना रहे थे यहाँ पर रेगुलर सेट कर रहे थे, लेकिन ये क्या है, Unregistred Dealer है, तो यहाँ पर हमें Unregistred Dealer पर टिक करना होगा, ठीक है। यहाँ पर हम सेलेक्ट कर लेंगे अनरजिस्टर्ड और यहाँ पर GST डिटेल जो है यस करेंगे और यहाँ पर भी हम सेट करेंगे अनरजिस्टर्ड और इसे हम एक्सेप्ट कर लेंगे। ध्यान रखना जब हम यहाँ पर लेजर बनाएंगे पिंक सिटी का तो Unregistred Dealer यहाँ पर सेट करना जरूरी है, ठीक है। और फाइनली इसे हम एक्सेप्ट करेंगे और इसे भी हम एक्सेप्ट कर लेंगे। अब यहाँ पर हमें परचेज कर रहे हैं तो यहाँ पर हम परचेज का लेजर और परचेज पे जब हम एंटर करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पर देखिए हमें परचेज टैक्सेबल नहीं लगाना है, ठीक है। ध्यान रखना यहाँ पर हमें परचेज टैक्सेबल नहीं लगाना है। यहाँ पर हम नीचे बढ़ेंगे और नीचे बढ़ने के बाद यहाँ पर आपको मिल जाएगा, देखिए ये परचेज टैक्सेबल होता है। तो नॉर्मल जो एंट्रियाँ होती हैं उसमें हम परचेज टैक्सेबल ही लगाते हैं जिसमें cgst और sgst होता है, ठीक है। लेकिन जो इंटर स्टेट होती है यानी कि जब igst लगता है आपका तो वहाँ पर आपका इंटर स्टेट परचेज टैक्सेबल होता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर आपका जो है ये Unregistred Dealer है तो इसके लिए भी एक ऑप्शन होता है। इसके लिए यहाँ पर आप ऑप्शन देख सकते हैं, ये है परचेज फ्रॉम Unregistred Dealer. यहाँ पर भी तीन टाइप के ऑप्शन है, यहाँ पर आपको मिल जाएगा एग्जाम, नील रेटेड और टैक्सेबल। तो ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है, परचेज फ्रॉम अनरजिस्टर्ड Dealer taxable, समझ गए ना। तो हमें यही चीज़ यहाँ पर लगानी है, अगर गलत करेंगे तो फिर गलत हो जाएगा, ठीक है। देखिए यहाँ पर जैसे हमने परचेज डाल के एंटर किया, यहाँ पर हमने लगा दिया purchase from unregistred dealer taxable, उस लिस्ट से हमने यहाँ पर इसको सेलेक्ट कर लिया है और नेम ऑफ आइटम में यहाँ पर हम आइटम की जो लिस्ट है वो तैयार करते हैं, ठीक है। तो हमारे पास यहाँ पर चार आइटम है, AC, ceiling fan, table fan और बैटरी, ठीक है। तो यहाँ पर हम एसी सेलेक्ट करेंगे पहले एसी, और गोडाउन यहाँ पर आपका कौन सा होगा, देखिए गोडाउन यहाँ पर आपका होगा जोधपुर, ठीक है। ये कहाँ रख रहे हैं, जोधपुर में रख रहे हैं, तो यहाँ पर आपका गोडाउन हो जाएगा जोधपुर। और क्वांटिटी यहाँ पर कितनी है, तो क्वांटिटी है टेन, रेट कितना है, रेट है आपका चौबीस हज़ार और ये हमने कर लिया, ठीक है। लेकिन यहाँ पर हमें देखिए एक चीज़ और करनी है, कहाँ पर करनी है, इन चारों आइटम पर, ठीक है। क्या करना है चलिए देखते हैं। चारों आइटम पर करना है सेम उसी तरीके से जैसे हम एक आइटम पर करेंगे। हमें क्या करना है, उस आइटम को एडिट करना है। हम बैक आते हैं और एसी के ऊपर कंट्रोल बटन के साथ एंटर बटन प्रेस करेंगे, कंट्रोल एंटर, ठीक है। और नीचे आएंगे, यहाँ पर हम एक बार GST डिटेल को यहाँ पर हम फिर से यस करेंगे। ध्यान रखना हमने क्या किया है, एसी आइटम को कंट्रोल एंटर से एडिट कर लिया है, कंट्रोल एंटर से अल्ट्रेशन मोड में आ गए और यहाँ पर सेट अल्टर GST डिटेल को यस करेंगे और यहाँ पर हम एक ऑप्शन ऑन करेंगे। देखिए यहाँ पर ऑप्शन आपके सामने ये दिख रहा होगा, इन रिवर्स चार्ज अप्लीकेबल, इसे हमें क्या करना होगा, यस करना होगा, ठीक है। और अगर आपके में ये ऑप्शन नहीं आ रहा है, हो सकता नहीं आ रहा हो, तो यहीं पर, ठीक है, कहाँ पर, अभी जहाँ करंट टाइम में हम हैं इसी सिचुएशन में आपको कीबोर्ड के साथ, कीबोर्ड में F12 बटन प्रेस करना है और नीचे आना है, यहाँ पर आपको मिल जाएगा इनेबल रिवर्स चार्ज कैलकुलेशन, इस वाले ऑप्शन को आपको यस कर देना है, समझ गए ना। इस वाले ऑप्शन को यस करके इसे हम एक्सेप्ट कर लेंगे। तब उसके बाद यहाँ पर आपके सामने ये ऑप्शन आने लगेगा इस रिवर्स चार्ज अप्लीकेबल, और अब यहाँ पर इसे हम यस करेंगे और कुछ नहीं करना है। यहाँ पर आपका ऑन वैल्यू था ऑन वैल्यू रहेगा, टैक्सेबल था टैक्सेबल रहेगा, 28 था 28 रहेगा, बस हमें सिर्फ इस ऑप्शन को यस करना था। और अगर आपके सामने ये ऑप्शन नहीं आ रहा तो हमने बताया आप यहीं पर F12 की प्रेस करें और इस ऑप्शन को यस कर लें और फिर उसके बाद यहाँ पर इसे यस करके फाइनली हम एक्सेप्ट कर लेंगे, ठीक है। आई थिंक समझ गए होंगे और इसे हमने एक्सेप्ट कर लिया। यहाँ पर अप्लीकेबल फ्रॉम, तो ये अप्लीकेबल फ्रॉम एक जनवरी यहाँ पर डेट जो बाय डिफॉल्ट आ रही है यही रहने देंगे और इसे हम गुड्स लगा करके यहाँ पर बाकी चीज़ें वैसे ही छोड़ देंगे और एक्सेप्ट कर लेंगे। और फिर उसके बाद ये आपका हो गया, ठीक है। तो ये एसी हमने इस तरह से कंप्लीट कर लिया। इसी तरह से यहाँ पर आपके पास अगला आइटम है सीलिंग फैन, तो यहाँ पर हम सीलिंग फैन डालते हैं, ठीक है, सीलिंग फैन। और यहाँ पर गोडाउन आपका ये भी जोधपुर होगा और क्वांटिटी यहाँ पर आपकी ये कितनी है, क्वांटिटी यहाँ पर होगी 25, रेट आपका कितना होगा आठ सौ रुपये और ये टोटल यहाँ पर कैलकुलेट हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर भी हमें क्या करना है, वही चीज़ बैक आना है, सीलिंग फैन पे कंट्रोल इंटर करना है और यहाँ पर हमें GST डिटेल को एक बार यस करना है, बाकी ऑन वैल्यू और टैक्सेबल रहने देना है, बस यहाँ पर हमें इन रिवर्स चार्ज को यस कर लेना है और ये 28 ही का 28 ही रहेगा, ठीक है। और ये फाइनली गुड्स और असेप्ट, ठीक है। इसी तरह से हमें चारों आइटम पर ये चीज़ करनी होगी, ठीक है। अगला आइटम, अगला आइटम है टेबल फैन।
तो आप यहाँ पर कर सकते हैं। यहाँ पर हम वीडियो को पॉज करते हैं, कोई कंफ्यूजन हो तो कमेंट आप कर सकते हैं, ठीक है। तो ये यहाँ पर हमने देखिए चारों आइटम जो है ये क्रिएट कर लिए हैं और चारों आइटम को हमने एडिट करके मतलब अल्ट्रेशन मोड में जा करके रिवर्स वाला जो ऑप्शन था वो हमने ऑन कर लिया है, ठीक है। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। फाइनली यहाँ से हम एंटर करेंगे और फिर एंटर करेंगे। देखिए यहाँ पर हमें C G S T S G S T नहीं लगाना। क्यों नहीं लगाना? क्योंकि यहाँ पर हम इनको टैक्स पे नहीं करेंगे, ठीक है। लेकिन यहाँ पर हम साइड में ऑप्शन एक देख सकते हैं टैक्स एनालिसिस, इसके ऊपर क्लिक करके हम टैक्स एनालिसिस चेक कर सकते हैं कि जो टैक्स हमारा है वो कितना हुआ है, ठीक है। इनको तो नहीं पे करना, गवर्नमेंट को तो पे करना है ना, तो हमें चेक करना होगा कितना है, या फिर हम कैलकुलेट कर लें। कैलकुलेट कैसे करेंगे तो तीन लाख चौहत्तर हज़ार रुपये पर ट्वेंटी एट परसेंट निकाल लेंगे, क्योंकि इन सभी आइटमों पर कितना लगा है, ट्वेंटी एट परसेंट ही तो लगा है। तो हम या तो कैलकुलेट कर लें या फिर हम टैक्स एनालिसिस में डायरेक्ट मतलब जा करके डायरेक्टली यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप टैक्स एनालिसिस में जाएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं टोटल अमाउंट कितना है, एक लाख चार हज़ार सात सौ बीस रुपये। लेकिन इसमें आपका पता है कि सी जी एस टी और एस जी एस टी दोनों है, तो यहाँ पर हम डिटेल पर जब एंटर करेंगे तो आपको डिटेल में मिल जाएगा यहाँ पर चौदह चौदह परसेंट इस तरह से लगा है, ठीक है। तो हमें क्या करना है, एक लाख चार हज़ार सात सौ बीस रुपये के दो टुकड़े करने हैं, आधा पैसा सी जी एस टी और आधा पैसा जो होगा वो एस जी एस टी का होगा, मतलब सेंट्रल और स्टेट का, ठीक है। तो फाइनली यहाँ से हमें पता चल जाता है कि कितना अमाउंट है। तो हम वापस आते हैं और फिलहाल तो इस एंट्री को एक्सेप्ट करते हैं। टैक्स एनालिसिस में हम केवल रिपोर्ट चेक कर सकते हैं तुरंत इंस्टेंटली, ठीक है, कि कितना टैक्स हुआ है। यहाँ पर हमें टैक्स नहीं लगाना और इस एंट्री को हम यहाँ पर एक्सेप्ट कर लेते हैं। तो ये एंट्री हमारी कंप्लीट एक्सेप्ट हो गई है, ठीक है। चलिए अगली एंट्री देखते हैं। तो देखिए यहाँ पर अगली एंट्री हमने बताया था ना कि ये क्या है, यहाँ पर टैक्स जो है वो अब गवर्नमेंट को पे करेंगे, लेकिन गवर्नमेंट को ऐसे तो नहीं पे कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि यहाँ पर आप देखेंगे ऊपर बढ़ते हैं थोड़ा सा, तो इस एंट्री में हमने टैक्स लगाया ही नहीं, ठीक है। हमने क्या किया था, इस एंट्री में टैक्स नहीं लगाया था। तो पहले हमें क्या करना होगा, टैक्स लगाना होगा, लेकिन हम इसमें नहीं लगाया, हम अलग से लगाएंगे। इसको बोलते हैं इंक्रीज टैक्स लायबिलिटी। हम क्या करेंगे, टैक्स लायबिलिटी जो है वो पहले इंक्रीज कर देंगे, मतलब बढ़ा देंगे, और उसके बाद में हम गवर्नमेंट से उसका क्रेडिट ले लेंगे पेमेंट करके। समझ गए होंगे आई थिंक। इस तरह से यहाँ पर टैक्स हमें देना होगा। चलिए इसकी हम पूरी प्रोसेस को अच्छे से समझते हैं। तो यहाँ पर क्या किया गया है, टैक्स लायबिलिटी को इंक्रीज किया गया है। तो इसको करने के लिए हमें जाना होगा टैली में, और यहाँ पर हम वापस आते हैं और वापस आकर के आपको यहाँ पर जाना होगा डिस्प्ले में, ठीक है। कहाँ जाना है, डिस्प्ले में जाना है। डिस्प्ले में जाने के बाद यहाँ पर आपको जाना है स्टेटोरियो रिपोर्ट्स में, ठीक है। स्टेटोरियो रिपोर्ट में जाने के बाद यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है GST, और यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है G S T R three B, ठीक है। ये G S T R return होते हैं, इसको हम किसी वीडियो में डिटेल में समझेंगे क्या होते हैं। फिलहाल अभी आपको ये टैक्स लाइबिलिटी इंक्रीज करनी है, इसलिए यहाँ पर हमें जाना होगा G S T R three B में। और यहाँ पर आने के बाद में एक ऑप्शन आपको यहाँ पर मिल जाएगा स्टार्ट एडजस्टमेंट का, ठीक है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा, देखिए स्टेट एडजस्टमेंट, सॉरी स्टार्ट नहीं स्टेट एडजस्टमेंट। इसके ऊपर जब हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ये पूछेगा आपको क्या करना है, ठीक है। तो हमें क्या करना है, टैक्स लायबिलिटी जो है इंक्रीज करनी है। तो यहाँ पर हम सेलेक्ट करेंगे इंक्रीज ऑफ टैक्स लायबिलिटी। ध्यान रखना, अगर कुछ समझ में नहीं आता है तो वीडियो को रिपीट करके देख सकते हैं, समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पर हमें इंक्रीज ऑफ टैक्स लायबिलिटी पर एंटर करना है। फिर यहाँ पर ये पूछ रहा है कि मतलब जो एडिशनल डिटेल है इसकी क्या है, तो यहाँ पर हम लगाएंगे परचेज अंडर रिवर्स चार्ज, ठीक है, परचेज अंडर रिवर्स चार्ज। और इस तरह से यहाँ पर हमारे सामने आएगा जनरल वाउचर खुल करके, ठीक है। और यहाँ पर हमें एंट्री करनी होगी। तो एंट्री किस कैसे करेंगे, देखिए यहाँ पर हमें डेबिट में रखना है tax on reverse charge, ठीक है। एक लेजर बनाना होगा tax on reverse charge का, टेम्परेरी बेस के लिए बना रहे हैं, ठीक है, क्योंकि हमें उसके लाइबिलिटी में दिखाना है, ठीक है। तो tax on reverse charge का लेजर बनाएंगे, तो यहाँ पर हम अल्ट के साथ सी बटन प्रेस करेंगे और यहाँ पर लेजर बनाएंगे, ठीक है, tax on reverse, और हम एंटर करेंगे, ये अंडर कर देंगे इसको करंट असेट्स के, ठीक है। किसके अंडर जाएगा ये, करंट असेट्स के अंडर जाएगा। और बाकी यहाँ पर हम इसे not applicable रखेंगे, मतलब सिंपल वैसे रखेंगे जैसे अभी तक करते आ रहे थे, ठीक है। और इसे हमने एक्सेप्ट कर लिया। यहाँ पर इसका जो tax on reverse charge का टोटल अमाउंट होगा वो आपका वही वाला होगा जो वहाँ पर टैक्स एनालिसिस में आपके सामने पहले आया था, आपको याद होगा कितना था, एक लाख मतलब दस चौवालीस बीस, ठीक है, एक लाख चार हज़ार सात सौ बीस रुपये जो टोटल चार्ज हुआ था वही यहाँ पर आएगा डेबिट में। और एंटर करेंगे क्रेडिट में, यहाँ पर आपका आ जाएगा cgst, ठीक है। क्रेडिट में आपका क्या आएगा, cgst आएगा। और जब cgst डाल के एंटर करेंगे तो ये पूछेगा रेट, तो यहाँ पर हमें रेट डालना है फोर्टीन परसेंट, ठीक है, क्योंकि आपको पता है कि सभी आइटमों पर कितना लगा था, ट्वेंटी एट परसेंट का लगा था, जिसमें फोर्टीन परसेंट सेंट्रल का और फोर्टीन परसेंट स्टेट का होगा। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, फोर्टीन परसेंट डाल के एंटर करेंगे और वैल्यू डालेंगे, तो फोर्टीन परसेंट कितने पर लगा था, तीन लाख चौहत्तर हज़ार पर, मतलब आपका पूरा अमाउंट वही वाला होगा, ठीक है, तीन चौहत्तर ट्रिपल जीरो, ठीक है, जो हमने एंट्री की थी, मतलब तीन लाख चौहत्तर हज़ार का माल खरीदा था, आपको याद होगा, पीछे जाके चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम एंटर करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर ये कैलकुलेट हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर हम अमाउंट फिर से चेंज करेंगे, ठीक है। यहाँ पर हमारा अमाउंट कितना होगा, इसका हम हाफ कर देंगे, एक लाख चौहत्तर हज़ार सात सौ बीस रुपये का जो है हाफ करेंगे, क्योंकि यहाँ पर आधा ही हमें पेमेंट करना है, आधा सेंट्रल को आधा स्टेट को, ठीक है। तो इसका आधा होगा आपका बावन हज़ार तीन सौ साठ रुपये, ठीक है, बावन हज़ार तीन सौ साठ रुपये डाल के एंटर करेंगे। और दूसरी बार यहाँ आपका होगा S G S T, S G S T, और यहाँ पर भी आपका fourteen percent total value taxable जो होगी वो वही होगी, तीन चौहत्तर ही होगी, और यहाँ पर बाकी आधा आपका यहाँ पर आ जाएगा। I think समझ गए होंगे। और फाइनली इसे हम क्या करेंगे, एक्सेप्ट कर लेंगे। तो ये एंट्री इस तरह से हो गई है, ठीक है। मतलब ये क्या हुआ, ये टैक्स लाइबिलिटी इंक्रीज हो गई। अब हम जब आगे देखेंगे, जब अगली एंट्री आएगी तो इसकी अगली एंट्री आएगी देखिए फरवरी में, ठीक है। तो फरवरी मंथ को तो हम अगले वीडियो में देखेंगे। तो फरवरी मंथ जो है वहाँ पर ये इसकी एंट्री अगली एंट्री आएगी, जहाँ पर हम देखेंगे टैक्स का क्रेडिट कैसे लिया जाता है गवर्नमेंट से, ठीक है। क्योंकि देखिए टैक्स जो हमने पे किया है मतलब गवर्नमेंट को, उसका क्रेडिट भी तो लेंगे, आपको पता होगा। अगर मान लेते हैं हमने जब माल खरीदा था तो सौ रुपये गवर्नमेंट को पे कर दिया था, तो अगर हम माल को बेचेंगे तो गवर्नमेंट फिर से टैक्स करेगी, तो हम क्या करेंगे, पिछले वाले टैक्स से उसका क्रेडिट ले लेंगे, ठीक है। आपको याद होगा GST के बारे में हमने समझाया था, वहाँ पर आप देखिए देख सकते हैं जाके वीडियो, क्योंकि वहाँ पर हमने डिटेल में GST के बारे में समझाया था, ठीक है। चलिए फिलहाल यहाँ से हम वापस आते हैं और देखते हैं अगली एंट्री। यहाँ पर इस एंट्री का जो कहना था वो हमने कंप्लीट कर दिया है, मतलब इस एंट्री में जितना बताया गया था उतना हमने कर दिया है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 84 सिंपल सी एंट्री है। Mister Joshi received a cheque two lakh ninety three thousand five hundred forty one from Sugun trading company Jaipur full settlement. मतलब यहाँ पर सिंपल सी एंट्री, मतलब यहाँ क्या हुआ, चेक रिसीव हुआ है। मिस्टर जोशी ने क्या किया, चेक रिसीव किया है। तो यहाँ पर accounting वाउचर में चलते हैं, वाउचर रिसीप्ट हो जाएगा। और क्रेडिट में यहाँ पर कौन होंगे, सुगम होंगे, ठीक है। यहाँ पर क्रेडिट में कौन होंगे, सुगम होंगे। एक सेकेंड चेक करते हैं। हाँ, तो ये आपका क्या होगा, सुगम ट्रेडिंग होगा, ठीक है। सुगम ट्रेडिंग, सुगम ट्रेडिंग कहाँ गए, ये नीचे, ठीक है, सुगम ट्रेडिंग कंपनी, कितना इनका अमाउंट है, दो लाख तिरानवे हज़ार पाँच सौ इकतालीस रुपये, ठीक है, दो तिरानवे पाँच सौ इकतालीस, ठीक है। और आ, क्या हो रहा है यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये चेक रिसीव कर रहे हैं तो इसलिए यहाँ पर डेबिट में आपका क्या हो जाएगा, H D F C bank हो जाएगा, ठीक है। डेबिट में क्या हो जाएगा, H D F C bank. और इस एंट्री को हम फटाफट एक्सेप्ट कर लेते हैं, ये एंट्री भी हो गई। और अगली एंट्री देखते हैं, mister Joshi transfer cash. Mister Joshi ने क्या किया है, कैश ट्रांसफर किया है, किसको, पिंक सिटी इलेक्ट्रॉनिक्स को, कितना, तीन लाख चौहत्तर हज़ार रुपये। मतलब पिंक सिटी इलेक्ट्रॉनिक्स अभी जो Unregistred Dealer थे ना, इनसे तीन लाख चौहत्तर हज़ार का माल खरीदा था, तो इन्हें तीन लाख चौहत्तर हज़ार रुपये जो है वो कैश यानी नगद दे रहे हैं। सिंपल सी एंट्री है। बाकी जो टैक्स है वो नहीं ही पे करना क्योंकि टैक्स तो उसमें बिल में जुड़ा ही नहीं था। तो वाउचर यहाँ पर आपका पेमेंट हो जाएगा, डेबिट में हो जाएंगे यहाँ पर pink city electronic, pink city electronics, amount इनका कितना होगा, तीन चौहत्तर ट्रिपल जीरो, यहाँ पर आप देख सकते हैं साइड में यहाँ पर लिख के भी आ रहा है। और क्रेडिट में यहाँ पर आपका हो जाएगा कैश, क्योंकि यहाँ पर हम कैश से पेमेंट कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पर कैश से पेमेंट नहीं कर रहे हैं क्योंकि कैश तो इतना है ही नहीं। अच्छा देखिए यहाँ पर इन्होंने बताया कि जो मिस्टर जोशी ने क्या किया, कैश ट्रांसफर किया है। ट्रांसफर किया मतलब ये बैंक से ट्रांसफर किया, मतलब पेमेंट कर दिया है, ठीक है। तो यहाँ पर फिलहाल तो बैंक हो जाएगी आपकी, ठीक है। क्या होगा यहाँ पर, बैंक होगा, ठीक है। कहीं कहीं पर मिस्टेक हो जाती है टाइपिंग में, यहाँ पर कैश नहीं बैंक होना चाहिए था क्वेश्चन में, ठीक है। लेकिन कोई दिक्कत नहीं, आप जब रियलिटी में वर्क करते हैं तो आपको चीज़ें अच्छे से पता होती हैं कहाँ पर क्या हो रहा है, कैश में हो रहा है या फिर चेक में हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर ये क्वेश्चन भी हो गया है। और यहाँ पर लास्ट क्वेश्चन बचा जो कि बहुत ही सिंपल है। मिस्टर जोशी ने क्या किया है, दस हज़ार रुपये बैंक से निकाले पर्सनल यूज के लिए, तो वाउचर पेमेंट डेबिट में विड्रॉल्स हो जाएगा, कितना, दस हज़ार रुपये, और क्रेडिट में यहाँ पर आपका हो जाएगा H D F C bank. और इस एंट्री को हमने फाइनली एक्सेप्ट कर लिया। तो यहाँ पर ये जो आपका मंथ था जनवरी, ये पूरी तरीके से कंप्लीट हो चुका है। और अब हम आपको इसका ट्रायल बैलेंस दिखा देते हैं, डिस्प्ले और ट्रायल बैलेंस। तो यहाँ पर आप ट्रायल बैलेंस में देख सकते हैं, ये सारे आपका ट्रायल बैलेंस है। आप इसका स्क्रीनशॉट लें और अपने ट्रायल बैलेंस के साथ मैच करें, ठीक है। कोई कंफ्यूजन हो तो आप कमेंट करके बताएं, हम अगले वीडियो में आपकी प्रॉब्लम सॉल्व कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर ये हो गया आपका। ड्यूटीज एंड टैक्स में अगर आप जाके देखें, यहाँ पर ड्यूटीज एंड टैक्स तो अभी cgst और sgst ही है, क्योंकि igst तो हमने फाइनल कर दिया था, अभी भी पेमेंट किया था इसी महीने, फिर उसके बाद igst लगा ही नहीं है, ठीक है। तो ये हो गया फिलहाल, और स्क्रीनशॉट आपने ले लिया होगा। तो इस वीडियो में इतना ही रखते हैं और मिलते हैं अगली वीडियो में। और अगली वीडियो में जो है हम फरवरी की एंट्री करेंगे, ठीक है।